वर्ल्ड के कई पार्ट्स में लोगों को पीने के लिए फ्रेश पानी नहीं मिलता है। लोग को दूर दूर से पानी भरने की प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। सी और ओशंस के पानी की क्वांटिटी तो बहुत है, पर पानी खारा होने की वजह से इंसान इसे पी नहीं सकता है। दिन बर दिन पानी के शॉर्टेज की प्रॉब्लम सब बहुत ज्यादा बढ़ ही रही है और शायद सी वाटर यूज करे तो वाटर शॉर्टेज की प्रॉब्लम ना रहे। सोचिए, आप चाहे उतना पानी यूज कर सकते थे। कई गाँव सूखे पड़े हैं, उन्हें भी पानी इजीली मिल जाता, लेकिन ये सब तब पॉसिबल होता अगर सी वाटर फ्रेश बिना सॉल्ट का होता तो। लेकिन क्या सी वाटर पहले से सॉल्टी है या फिर किसी ने सी में पूरा सॉल्ट का पैकेट डाल दिया हो और वो सॉल्टी हो गया हो? क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर सी वाटर सॉल्टी क्यों है? तो चलिए आज मैं आपको इससे जुड़ी कुछ जानकारी देती हूँ। 3.8 बिलियन ईयर्स पहले की बात है कि अर्थ का सरफेस कूल हो जाने से वाटर वेपर्स लिक्विड में टर्न हुए और उस पानी में बिल्कुल सॉल्ट नहीं था और पानी पूरी तरह फ्रेश था। क्या आप यकीन कर सकते हैं कि पूरे सी का पानी एकदम और फ्रेश और क्लीन था? लेकिन ये फ्रेश पानी लॉन्ग टाइम तक नहीं रहने वाला था, क्योंकि जब भी बारिश होती थी एयर में से कार्बन डाइऑक्साइड पानी में डिसॉल्व हो जाता था। बारिश का पानी क्लीन और प्योर होता है, लेकिन एयर के कार्बन डाइऑक्साइड से थोड़ा एसिडिक हो जाता था। उसके बाद बारिश का पानी लूज सॉल्ट और मिनरल्स अपने साथ लेके जाता था और फिर सब सॉल्ट मिनरल्स पानी के साथ सी में मिक्स हो जाते हैं। उसके सिवा रिवर्स और लेक्स का पानी भी मिल जाता है और उसके सिवा हाइड्रोथर्मल वेंट्स और वॉल्केनोज से भी मिनरल्स मिक्स हो जाते हैं। और ये प्रोसेस कई सालों तक बार बार रिपीट होती रही, जिस वजह से आज सी और ओशन का पानी बहुत सॉल्टी है। आपको क्या लगता है कि कितना सॉल्ट होगा सी में? 100-200 किलो या उससे भी ज्यादा? 100-200 किलो तो एक रिवर में सॉल्ट हो सकता है। सब सी का सारा सॉल्ट निकाल के लैंड पर स्प्रेड किया गया तो एक टावर बन जाएगा। समुन्द्र के पानी को सॉल्ट फ्री कर दिया तो वो फ्रेश हो सकता है पीने के लिए। पर क्या आपने सोचा है कि ओशन में सॉल्ट नहीं होने से क्या होगा? सी वाटर में सॉल्ट नहीं होने से क्या हो सकता है? तो वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी।
पर दोस्तों, अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल AskiGuru को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अर्थ पे 97% पानी ओशन का है और इस ओशन में ज्यादा मरीन लाइफ है और मरीन एनिमल्स के 2 लाख स्पीशीज है और मरीन एनिमल्स को फ्रेश वाटर में रहना सूट नहीं करता है और वो मर जाएंगे और फिशेस नहीं होंगे तो जो लोग फिशेस खाते हैं उन्हें खाना नहीं मिलेगा। जिनका ऑक्यूपेशन फिशिंग है उनके पास कुछ काम नहीं होगा और इस वजह से उनके फैमिली के लोगों को भूखा रहना पड़ेगा। ओशंस में फिशेस के सिवा मरीन प्लांट्स भी होते हैं। दस हजार स्पीशीज एल्गे के होते हैं और ये एल्गे यूनिक होते हैं क्योंकि ये प्लांट्स और एनिमल्स दोनों के होते हैं और ये एल्गे मरीन लाइफ को मेंटेन रखते हैं ऑक्सीजन से। नहीं तो एल्गे ना होने से पानी में ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ेगा। मरीन लाइफ ना होने के कारण इकोसिस्टम।
और फूड चेन खत्म होगा। ओशंस नहीं होंगे तो क्लाइमेटिक कंडीशंस भी इफेक्ट होगी, क्योंकि ओशन करंट्स की वजह से भी क्लाइमेट में चेंज होते हैं। इस तरह से ओशन में सॉल्ट नहीं होने की वजह से मरीन लाइफ पे ज्यादा इफेक्ट होगा। साथ में हम इंसानों पर भी उसका बुरा इफेक्ट हो सकता है। कभी क्लाइमेट कंडीशन बहुत कोल्ड हो सकता है और कभी बहुत हॉट हो सकता है, जिससे इंसान जानवर कोई भी जिंदा नहीं रह पाएगा। तो आपके इस वीडियो पे क्या व्यूज है हमें कमेंट में जरूर बताएं। और अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।